हेलो गाइस, और क्या हाल है तुम लोगों का। वैसे आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं Boruto 2 blue vortex chapter 8 को। तो चलो यार शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। चैप्टर के कवर पेज पे है हमारा जूरा एंड इसका नाम है it doesn't matter, जिसका अर्थ होता है कोई फर्क नहीं पड़ता। चैप्टर के स्टार्टिंग में हम देखते हैं आइडा को, जो कि देख रही होती है Boruto और मिस्की के कन्वर्सेशन को, जहां पर Boruto मिस्की को कहता है कि जरूरत पड़ने पर मेरे पास आ जाना क्योंकि मैं ही तेरा सन हूँ। Boruto के ऐसे एटीट्यूड को देखकर आइडा कहती है कि ये तो बहुत कूल है। कवाकी आइडा से कहता है कि जल्दी मिस्की को ढूंढ, वो आज Boruto बचना नहीं चाहिए। डेल्टा कहती है कि आइडा की तरफ जो तेरा रूड एटीट्यूड है ना कवाकी, वही मुझे बहुत गुस्सा दिलाता है। कवाकी कहता है कि मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता, तेरे को गुस्सा आ रहा है तो तू गुस्सा करती रहे। आइडा कवाकी से कहती है कि जा, Boruto 20 किलोमीटर दूर है साउथ में। Then Kawaki कहता है कि चल डेल्टा, आज वो Boruto अपने हाथ से नहीं बचेगा। डेल्टा आइडा से कहती है कि मैं इस कवाकी को समझाऊंगी तुम्हारे लिए आइडा। Then Aida कहती है कि thank you delta. Delta भी हवा में उड़ते हुए कवाकी से कहती है कि जिस समय आइडा तुमसे दूर हो जाएगी मैं तुम्हें मार डालूंगी। Then Kawaki कहता है कि एक बार मेरा काम हो जाने दो, मैं अपने आप गायब हो जाऊंगा। सीन शिफ्ट Boruto पर होता है एंड वो शिकामारू को बताता है कि टेन टेल सेल्फ अवेयर हो गए हैं एंड इतना ही नहीं वो डिवाइन ट्रीज में कन्वर्ट होना भी शुरू हो गया है। शिकामारू कहता है कि क्या कह रहा है Boruto, डिवाइन ट्री पूरे प्लेनेट की लाइफ चूस लेता है, तो तू क्या कह रहा है ये प्लेनेट मर गया? Boruto कहता है कि अब तक वैसी स्थिति नहीं आई, लेकिन जब मुझे और कवाकी को खा लिया जाएगा तब वैसी स्थिति आएगी, फिर वो इवॉल्व होना बंद कर देंगे और चाकरा फ्रूट बियर करेंगे, जिसके कारण ये प्लेनेट तबाह हो जाएगा। शिकामारू Boruto से पूछता है कि मोएगी और बहुत सारे लोगों को टेन टेल्स ने काट लिया, उसके बाद वो ट्री बन गई, ये क्या मामला है? Boruto कहता है कि वो टेन टेल्स उनका चाकरा यूज कर रहा है इसलिए वो जिंदा है, मुझे पता नहीं कि उनका असली पर्पस क्या है। शिकामारू Boruto से पूछता है कि आखिरकार तुम जानते कितना हो Boruto. सेंसर यूनिट शिकामारू को कहती है कि कवाकी है दूसरी ओर, तो कनेक्ट करे क्या? Then Shikamaru इनो से पूछता है कि मेरे पास दूसरा ट्रांसमिशन है, क्या ये ट्रांसमिशन उनको सुनाई देगा? इनो कहती है कि सब ट्रांसमिशन इंडिपेंडेंट होते हैं एंड सिर्फ तुम ही दोनों के दोनों सुन सकते हो। शिकामारू कवाकी से कनेक्ट करता है, वो पूछता है कि क्या कह रहा है कवाकी तू? कवाकी कहता है कि आइडा ने Boruto की लोकेशन बता दी है, वो साउथ में है और यहाँ से ज्यादा दूर नहीं है, इसलिए मैं जा रहा हूँ जल्दी उसके पास। Then Shikamaru Kawaki से पूछता है कि वैसे ये Boruto साउथ में क्या कर रहा है? कवाकी कहता है कि किसको फर्क पड़ता है, डेल्टा उसको ऊपर से हमला करेगी और मैं उस पर नीचे से दावा बोलूंगा। शिकामारू कहता है कि कवाकी ज्यादा गड़बड़ मत कर, वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग हो चुका है, इसलिए बैकअप के लिए रुक। कवाकी कहता है कि मेरे पास इतना टाइम नहीं शिकामारू, मैं जा रहा हूँ, उस Boruto को आज छोड़ूंगा नहीं। Boruto को पता चल जाता है कवाकी उसके लिए आ रहा है, इसलिए वो कहता है कि चलो शिकामारू मैं चलता हूँ। दूसरी तरफ डेल्टा कवाकी से कहती है कि तुम्हें नहीं लगता कवाकी हम पहुंच गए हैं? कवाकी कहता है कि मैंने तो उसको सेंस ही नहीं किया। तो डेल्टा कहती है कि शायद उसने तुम्हें आते हुए सेंस कर लिया। कवाकी कहता है कि मैंने उसको सेंस नहीं किया तो उसने भी मेरे को सेंस नहीं किया होगा, लेकिन वो मेरे आने से पहले ही भाग गया। डेल्टा कहती है कि कवाकी तेरी तो किस्मत ही फूटी हुई है। सीन शिफ्ट होता है मिस्की पे, वो आइडा के पास आता है वो कहता है कि मुझे नहीं लगा था तुम इधर हो आइडा, माफ कर देना। आइडा कहती है कि मुझे नहीं लगा था कि तुम कवाकी के साथ ऐसा करोगे, क्या वो मुझ पर गुस्सा था? आइडा कहती है कि उसने मेरे को तुम्हें ढूंढने के लिए कहा था, लेकिन असली पर्पस Boruto को ढूंढना था और जैसे ही मैंने उसको बताया वो उड़ गया। मिस्की कहता है कि उसे ऐसा लगता है शायद कि मेरे साथ बहस करना टाइम की बर्बादी है, लेकिन अभी मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरे को यही लग रहा है कब से।
वो कहता है कि जब से तुम मेरे को मिली नहीं थी आइडा, मेरे को लव का मतलब पता नहीं था, लेकिन तुम्हारी एबिलिटी की वजह से शायद मेरे को उसका एक्सपीरियंस हुआ पहली बार। Then आइडा मिस्की से कहती है कि मिस्की तेरे को नहीं लगता कि तू अपने औकात से बाहर जा रहा है? मिस्की कहता है कि मैं एक आर्टिफिशियल बंदा हूँ, इसलिए ये सिर्फ प्यार के बारे में नहीं है, ये मैं भी नहीं जानता कि मैं आखिर में कौन हूँ। पहले मुझे ऐसा लगता था कि जब तक मेरा सन मेरे को लाइट देगा तब तक सब ठीक है, लेकिन मैं पूरी तरीके से गलत था। लेकिन मैंने खुद की ओर भी ध्यान नहीं दिया तो मैं ये भी भूल जाऊंगा कि मेरा सन कौन है। आइडा मिस्की से कहती है कि मतलब ये सब तुम्हें Boruto ने बताया होगा, ठीक है। मिस्की कहता है कि ये कहना अच्छा होगा क्या नहीं मेरे को पता नहीं, लेकिन मेरे को ऐसा लगता है कि हम दोनों भी सिमिलर है। मेरे को पता नहीं कि मेरे को कवाकी क्यों अच्छा लगता है। वो कहता है कि जब मेरे को पता चला कि जो मेरा सन है वो नकली है तो मैं बहुत डर गया था उसके खोने के दुख से, एंड इसलिए मैंने उसके बारे में सोचना बंद कर दिया। इसके बाद आइडा कहती है कि मुझे Boruto से बहुत लंबी बात करनी पड़ेगी। सीन शिफ्ट होता है अपने जूरा पे और वो अपने पीछे पड़े क्यूब की मदद से टेन टेल्स के द्वारा कोनोहा में आ जाता है एंड वो हिदारी को भी अपने साथ लेके आता है, वही वो सासुके का क्लोन। इनो शिकामारू से पूछती है कि क्या तुम्हें विश्वास है Boruto ने जो कहा उस पर? शिकामारू कहता है कि मेरे को पता है तुम क्या कहना चाहती हो, लेकिन ये टॉप सीक्रेट है इसलिए किसी को बताओ मत। तभी शिकामारू को सेंसरी टीम कहती है कि कोई बाहर के बंदे आए हैं, एक का चक्रा तो निगेटिव आ रहा है लेकिन दूसरा है सासुके उचिहा। हिदारी जूरा से पूछता है कि नारुतो किधर है, लेकिन जूरा बताता है कि मेरे को उसकी लोकेशन नहीं पता, लेकिन मैं बता सकता हूँ कि वो किधर है। तभी कुछ शिनोबी ज्यादा करने की कोशिश करते हैं एंड वो कहते हैं कि निकल जाओ यहाँ से। तब जूरा बिना किसी हैंड साइंस के उन शिनोबीज को मार डालता है। Then Shikamaru कहता है कि वैसा ही करो जो हम हर बार करते हैं, सिटीजन्स को पहले बचाओ। Then आइडा कहती है कि मुझे उन ट्रेसपासर्स के बारे में तुम्हें कुछ बताना है शिकामारू। आइडा कहती है कि ये दोनों टेन टेल्स है जिन्होंने सेल्फ अवेयरनेस गेन कर ली है एंड ये कोनोहा के एनिमीज है। Then जूरा कहता है कि चलो हम एक बुक शॉप के अंदर चलते हैं हिदारी। Then Hidari कहता है कि क्या नारुतो इधर है? Then जूरा कहता है कि तुम ऐसा सीधे मुंह के साथ कैसे कह सकते हो। तभी अपने हिदारी पे नीचे से अटैक होता है एंड वो अटैक कौन करता है? कवाकी करता है। उसके बाद हम देखते हैं कि कवाकी हिदारी को लात मार के दूर फेंक देता है एंड वो कहता है कि तुम कौन हो और यहाँ पर क्यों आए हो। Then जूरा कहता है कि तुम बुक स्टोर को तबाह कर रहे हो कवाकी, चुपचाप रहो। तभी जूरा कवाकी को अपने ट्रैप में पकड़ लेता है जिसके कारण कवाकी हिल नहीं पाता। Then जूरा कहता है कि अब तू नहीं बचेगा कवाकी। एंड जैसे ही वो उसे लात मारने जाता है कवाकी अपने सुकुना हिकुना का यूज करके वहां से श्रिंक होकर जूरा के पीछे आ जाता है एंड वो जूरा को अपने आर्टिफिशियल हाथ से मारने वाला होता है, लेकिन जूरा एक ही पंच में उसका हाथ तोड़ देता है एंड कवाकी को अपने दूसरे ही पंच में नारुतो वाली जो पानी की टंकी थी ना वहां पर जाके फेंक देता है। डेल्टा कवाकी के पास आती है एंड वो उसे पूछती है कि कवाकी क्या तुम्हें ज्यादा लगी तो नहीं। दूसरी तरफ जूरा कहता है कि मेरे को मिल गया, नारुतो उजुमाकी के आसपास ही कहीं है। Then Hidari कहता है कि तुम्हें तो उसकी लोकेशन भी पता नहीं थी तो तुम इतना श्योर कैसे हो सकते हो। Then जूरा कहता है कि वो एक jinchuriki है जिसके पास एक बिज्जू है एंड मैं भी एक इनकारनेशन हूँ एक बिज्जू का, यानी टेन टेल्स का, और इसलिए मैं ये सेंस कर सकता हूँ कि वो आसपास है कि नहीं। तभी जूरा Himawari के सामने आता है एंड ये सब बोलता है। तब हमें पता चलता है कि जूरा आखिरकार Himawari की बात कर रहा है। जूरा को भी समझ में नहीं आ रहा होता कि आखिरकार हो क्या रहा है, इस लड़की के अंदर से एक बिज्जू का चाकरा कैसे सेंस हो रहा है। एंड गाइस मैंने इस चैप्टर को इतना डिटेल में कवर तो नहीं किया है, लेकिन मैं इस पर एक डिटेल थ्योरी वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं सब कुछ कवर करूंगा। तब तक के लिए stay tuned, good bye and sayonara, क्योंकि बहुत कुछ आने वाला है गाइस। तो bye bye, sayonara and take care. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।